हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग समझते हैं फ्रिंज चौड़ाई नापकर प्रकाश की तरंगदैर्ध्य कैसे ज्ञात करना है। आइए इसको हम लोग सीखा जाए। तो ध्यान दें, यहाँ पे एक फिगर बना हुआ है, इसके माध्यम से हम लोग फ्रिंज की चौड़ाई नापकर प्रकाश की तरंगदैर्ध्य ज्ञात करेंगे। तो ध्यान से देखें, मान ले रहे हैं, माना एक जो है यस, ठीक है, एक रेखा छिद्र है। यस क्या है? एक रेखा छिद्र है जो एक वर्णी प्रकाश से दीप्त होता है। यह रेखा छिद्र यस जो है वह मोनोक्रोमैटिक लाइट एक वर्णी प्रकाश से दीप्त है। ठीक है, ठीक इसके सामने आप देख रहे हैं एस वन और एस टू एक दूसरे के समीप दो रेखा छिद्र हैं जिनके बीच की दूरी क्या है? डी है। ठीक है, दो रेखा छिद्र एस वन और एस टू जो एक दूसरे के समीप हैं, ठीक है, और छिद्र यस के समांतर हैं। यह जो रेखा छिद्र एस वन और एस टू हैं वह यस के ही सीध में है, यस के समांतर हैं और यस से बराबर दूरी पर है। एस वन और एस टू दोनों की दूरियां जो हैं यस से के बराबर है और समांतर है। ठीक है, अब जो है यस से चलने वाली जो प्रकाश है, यस से चलने वाली प्रकाश तरंगें एस वन और एस टू पर समान कला में पहुंचती हैं। यस से चलने वाली प्रकाश किरणें, प्रकाश तरंगें एस वन और एस टू पर समान कला में पहुंचती हैं। ठीक है, यहाँ तक आपने क्या माना? माना यस एक रेखा छिद्र है जो एक वर्णी प्रकाश से दीप्त है। एस वन और एस टू एक दूसरे के समीप दो रेखा छिद्र हैं जो रेखा छिद्र यस के समांतर और यस से बराबर दूरी पर है। ठीक है, यस से चलने वाला प्रकाश तरंगें एस वन और एस टू पर समान कला में पहुंचती हैं। ठीक है, हाइगेंस के हाइगेंस के सिद्धांत के अनुसार एस वन और एस टू जो है नए प्रकाश स्रोत का कार्य करता है। हाइगेंस के अनुसार एस वन और एस टू नए प्रकाश स्रोत का कार्य करता है। अब चूंकि इनके बीच कलांतर नियत है, इनके बीच अंतर नहीं है, इनके बीच कलांतर नियत है, इसलिए एस वन और एस टू जो है कला संबद्ध स्रोत होंगे। इनके बीच कलांतर नहीं है, इसलिए और एस वन और एस टू क्या होंगे? कला संबद्ध स्रोत होंगे। एस वन और एस टू से द्वितीयक तरंगिकाएं चलती हैं। एस वन और एस टू से क्या चलती हैं? द्वितीयक तरंगिकाएं चलती हैं जो दूर स्थित पर्दे पर, ये देखें यहाँ पर्दा लगा हुआ है, दूर स्थित पर्दे पर व्यतिकरण फ्रिंज बनाती हैं। दूर स्थित पर्दे पर क्या बनाती हैं? व्यतिकरण फ्रिंज बनाती हैं। इन फ्रिंजों की चौड़ाई को नापकर हमें प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की गणना करना है।
इन फ्रिंजों की चौड़ाई को नाप कर हमें प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की गणना करना है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं कि एस वन और एस टू से द्वितीयक तरंगिकाएं चलती हैं जो दूर स्थित पर्दे पर व्यतिकरण फ्रिंज बनाती हैं और इन्हीं फ्रिंजों की चौड़ाई नापकर हमें प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की गणना करनी है। ठीक है, मान ले रहे हैं स्लिट के बीच अंतर, स्लिट के बीच का अंतर अर्थात एस वन और एस टू के बीच के डिफरेंस डी है। ठीक है, मान ले रहे हैं स्लिटों के बीच का अंतराल, स्लिटों के बीच का अंतराल एस वन और एस टू के बीच की दूरी कितनी है, डी है। ठीक है, स्लिटों से पर्दे की दूरी, स्लिटों से पर्दे की दूरी अर्थात सी से ओ तक की दूरी, सी से ओ तक की दूरी डी है। सी से ओ तक की दूरी क्या है, डी है। ठीक है, स्लिट से पर्दे की दूरी सी ओ बराबर कितना है, कैपिटल डी है। ठीक है, माना पर्दे पर स्थित बिंदु P, यहाँ पे देखें ध्यान से, यह पर्दा है, इस पर्दे पर बिंदु P है, यह क्या है, बिंदु P है। पर्दे पर स्थित बिंदु P एक दीप्त फ्रिंज बनाती है। यह बिंदु P जो है यहाँ पे कैसा फ्रिंज बन रहा है, एक ब्राइट फ्रिंज बन रहा है, दीप्त फ्रिंज बन रहा है, ये मान ले रहे हैं। पर्दे पर स्थित बिंदु P पर एक दीप्त फ्रिंज बन रहा है। ठीक है, माना दिक् रेखा छिद्र एस वन और एस टू, एस वन और एस टू का लंब अर्धक सी ओ है। यह लंब अर्धक एस वन और एस टू के लंब अर्धक, इस लंब का आधा क्या है, सी ओ है। एस वन और एस टू का लंब अर्धक क्या है, सी ओ है। ठीक है, एस वन और एस टू का लंब अर्धक सी ओ पर्दे पर बिंदु ओ पर मिलता है। एस वन और एस टू का लंब अर्धक सी ओ जो है वह पर्दे के बिंदु ओ पर मिलता है। ठीक है, बिंदु P से O की दूरी, बिंदु P से O की दूरी कितनी है, तो बिंदु P से O की दूरी x है। बिंदु P से O की दूरी कितनी है, x है। ठीक है, PO की दूरी, P से O तक की दूरी क्या है, x है। ठीक है, एस वन और एस टू से चलने वाली तरंगे जो हैं बिंदु P तक पहुंचने में कितनी दूरियां तय करेंगी। ठीक है, एस वन और एस टू से चलने वाली, एस वन और एस टू से चलने वाली तरंगें बिंदु P पर पहुंचने के लिए अलग-अलग दूरियां तय करती हैं, यह एस वन पी और यह एस टू पी तय करती हैं। ठीक है, तो एस वन व एस टू से चलने वाली, ठीक है, तरंगें, एस वन और एस टू से चलने वाली तरंगें बिंदु P पर, कहाँ पे, बिंदु P पर पहुँचने के लिए, बिंदु P पर पहुँचने के लिए अलग-अलग दूरियाँ, अलग-अलग दूरियाँ, अलग-अलग दूरियाँ कौन कौन है, एस वन पी है और एस टू पी तय करती हैं, तय करती हैं, ठीक है ना। एस वन पी और एस टू पी दूरी तय करती है, ठीक है। S one P, S one P और एस टू पी तय करती है, दोनों अलग-अलग दूरियां। अब इनमें अंतर क्या है, ठीक है, अतः इनके बीच पथांतर, पथ का अंतर, इनके बीच पथांतर, पथांतर मतलब S two P minus S one P, S two P minus S one P है। इनके बीच पथांतर क्या है, S two P minus S one P है। यह कैसे निकलेगा पथ में अंतर, तो इसके लिए एक लंब डाला जाएगा, ठीक है। माना एस वन से एस टू पी पर लंब एस वन ए है, एस वन से एस टू पी पर लंब है एस वन ए, ठीक है, एस वन ए डाला गया, डाला गया है। उस कंडीशन में तब बिंदु P पर दोनों तरंगों के बीच पथांतर, तब बिंदु, तब बिंदु P पर दोनों तरंगों के बीच, दोनों तरंगों के बीच पथांतर, बिंदु P पर दोनों तरंगों के बीच पथांतर क्या होगा, तो S two P minus S one P बराबर होगा S two A. S two P minus S one A बराबर किसका होगा, एस टू ए के। यही पथ में अंतर होगा, यही एस टू ए यहाँ तक की दूरी, यही पथांतर है, यही अंतर है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें निकालना है पथांतर, तो आप निकल चुका है, अब आगे जो है कैसे सॉल्व होगा, आइए ध्यान से समझिएगा। तो पथांतर मालूम हो चुका है, अब इसको थोड़ा सा हम इरेज कर दे रहे हैं।
तो पथांतर जो निकला है वह है S two P minus S one A बराबर एस वन ए। ठीक है, यही आपका पथांतर निकला है। नहीं, S two A, S one A नहीं, एस टू ए, यह एस टू ए यहाँ तक यह पथांतर है। ठीक है, अब देखें ध्यान से त्रिभुज, क्या त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज, S one S two A, देखें ध्यान से S one S two A, यह जो त्रिभुज, यह angle theta, S one S two A, यह एंगल थीटा। ठीक है, तथा, तथा पी सी ओ, कौन सा त्रिभुज, पी सी ओ समरूप है, समरूप है। S one S two A यह त्रिभुज, और कौन सा त्रिभुज, P C O, P C O यह त्रिभुज, यह एंगल थीटा बन रहा है। S one S two A यह त्रिभुज, ठीक है, और कौन सा त्रिभुज, पी सी ओ यह त्रिभुज, दोनों क्या है, समरूप है। तो समरूपता का नियम क्या है, अतः S two A, S two A बटे एस वन एस टू बराबर हो जाएगा ओ पी बटा सी पी। ठीक है, एस टू ए यह दूरी और यह लंबवत दूरी S one S two, S two A बटा एस वन एस टू बराबर होगा ओ पी यह दूरी, लंबवत दूरी ओ पी और बटे सी पी यह दूरी सी पी। किस नियम से, समरूपता के नियम से। दो त्रिभुज कौन कौन बन रहे हैं, S one S two A यह एक त्रिभुज बन रहा है, कोण थीटा है, और बन रहा है पी सी ओ यह एक त्रिभुज बन रहा है पी सी ओ, इसका कोण थीटा, यह दोनों क्या है, समरूप है। ठीक है, तो एस वन एस टू, ठीक है, नियम लगाएंगे, एस टू ए यह दूरी एस टू ए बटे S one S two, S two A बटे एस वन एस टू, तो ओ पी बटे सी पी। ठीक है, यह हो गया। अब जो है दूरी, दूरी सी ओ, जो दूरी सी ओ है, सी से ओ तक की दूरी, यह दूरी, दूरी C O S one S two की तुलना में, एस वन एस टू की तुलना में बहुत बड़ी है। क्या है, बहुत बड़ी है।
जो दूरी सी से ओ तक की दूरी है वह इस एस वन एस टू की तुलना में क्या है, बड़ी है, बहुत बड़ी है। ठीक है, अतः सीपी को सीओ के बराबर ले सकते हैं, सीपी को सीओ के बराबर, सीओ के बराबर ले सकते हैं। सीपी को किसके बराबर ले सकते हैं, सीओ के बराबर। सीपी को ले सकते हैं सीओ के बराबर। क्यों ले सकते हैं, क्योंकि जो सीओ दूरी है वह सी से ओ तक की दूरी है वह एस वन एस टू की तुलना में बहुत बड़ी है। ठीक है, इसलिए जो है हम अब लिखेंगे एस टू ए बटा एस वन एस टू बराबर ओ पी बटे ओ पी बटे सी ओ। ठीक है, सी पी की जगह क्या लिखेंगे, सी ओ लिखेंगे। ठीक, अब वैल्यू लिखते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। एस टू ए बटे S one S two, S one S two की दूरी क्या माने हैं, डी, डी माने हैं, और ओ से पी तक की दूरी क्या माने हैं, एक्स माने हैं।